हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल modest maths में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ भारत के प्रमुख व्यक्तियों की वेतन के बारे में, ठीक है। जिसमें होगा हम लोग का देखिए राष्ट्रपति का वेतन, उपराष्ट्रपति का वेतन, प्रधानमंत्री का वेतन, भारत के मुख्य न्यायाधीश का वेतन, सुप्रीम कोर्ट के जज का वेतन, राज्य के गवर्नर का वेतन और यूपीएससी के चेयरमैन का वेतन। ये मैंने दोस्तों प्रमुख व्यक्तियों का वेतन लिया है जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए, सबसे पहले है भारत के राष्ट्रपति। तो भारत के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? श्री रामनाथ कोविंद, ठीक है। भारत के प्रमुख व्यक्तियों में से एक जिनका वेतन होता है पाँच लाख प्रति महीना। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हम लोग उपराष्ट्रपति, ठीक है। तो भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति कौन है अभी देखा जाए तो ये है श्री वेंकैया नायडू। दोस्तों ये जो भी आंकड़ा है ये मैंने वर्ष 2021 में लिया है, ठीक है। इनका वेतन होता है चार लाख रुपए प्रति महीना। बहुत ही चर्चित व्यक्ति भारत के कौन? प्रधानमंत्री, जिनका वेतन जानने के लिए सभी उत्सुक होते हैं, और वो कौन है? हमारे नरेंद्र मोदी, जिनका वेतन होता है दोस्तों एक लाख साठ हजार रुपये प्रति महीना। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हम लोग भारत के मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट जो होता है उसका मुख्य न्यायाधीश, तो वो अभी कौन है? श्री एन वी रमन, और इनका वेतन जो है वो बात किया जाए तो होता है दो लाख अस्सी हजार रुपये प्रति महीना, ठीक है, दो लाख अस्सी हजार रुपये प्रति महीना। आगे बढ़ते हैं हम लोग सुप्रीम कोर्ट के जज, बात किया जाए अगर सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, ठीक है ना, मुख्य न्यायाधीश नहीं, अन्य जो न्यायाधीश होते हैं उनका वेतन का बात किया जाए तो वो होता है दो लाख पचास हजार रुपये प्रति महीना, ठीक है दोस्तों। अगर बात किया जाए राज्य के गवर्नर, ठीक है ना, किसी भी राज्य के जो राज्यपाल होते हैं उनका वेतन, तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, वेतन नॉर्मली इसमें जो है देखा जाता है वो तीन लाख पचास हज़ार रुपये, लेकिन ये राज्य राज्य पर निर्भर करता है, कहीं अलग भी हो सकता है, ठीक है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। देखिए मोस्ट चर्चित पर्सन में से एक ये भी है, यूपीएससी के चेयरमैन का वेतन जो है वो क्या होता है, तो उनका वेतन जो होता है वो दो लाख पचास हज़ार रुपये प्रति महीना होता है। तो ये था दोस्तों कुछ प्रमुख व्यक्तियों का।